सब्सक्राइब कीजिए प्रियास DIY चैनल को और बेल आइकम पे क्लिक कीजिए मेरे फ्यूचर वीडियो सबसे पहले देखने के लिए और ये बिल्कुल फ्री है आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेमेडी शेर करूंगी जिससे आप अपने हैर फॉल को साथ दिन के अंदर ही पूरी तरह से खतम कर पाएंगे और इसकी हेल्प से आप अपने बालों को लंबा और शाइनी भी बना पाएंगे इस रेमेडी को बनाना बहुत ही आसान है और इसमें मैंने जो भी इंग्रिडियन्स लेए है वो आपको अपने कीचन में बहुत ही आसाने से मिल जाएंगे तो चलिए जानते हैं इस remedy को कैसे बनाना है तो सबसे पहले एक बर्तन में एक ग्लास पानी लेके उसे गरम होने के लिए छोड़ दे फिर इसमें add करें एक चमज ग्रीन टी ग्रीन टी में ऐसे एंटियोक्सिदन्स पाएं जाते हैं जो के hair follicles को stimulate करता है जिससे बाल ग्रो होते है और बालों का गिनना तेज इसे खतम होता है इसे करीब 2 मिनित तक उबालने के बाद आप गैस को बंद कर दे और फिर इसमें add करें कुछ dried curry leaves यानि के सूखा कड़ी पत्ता और फिर इसे 10-15 मिनित तक ठंडा होने के लिए ऐसे ही छोड़ दे अब 15 मिनित बाद इसे चान के आप यूज में ले सकते हैं इसे आपको हफ़ते में दो बार शैंपू करने के बाद यूज करना है शैंपू के तुरंद बाद ही आप इस solution को अपने बालों में डालके 3-5 मिनित तक ऐसे ही रहने दे और फिस साधे पानी से बालों को wash कर ले trust me ये बहुत ही effective और simple remedy है इसलिए इसके first use से ही आप अपने बालों में shine और softness देख पाएंगे सो ये थी मेरी आज की simple सी home remedy इसे जरूर ट्राय करें और इस वीडियो को पसंद आने बाद इसे like, comment और share करना तो बिल्कुल न भूले सांथी मेरी चैनल को subscribe कर ले जिससे मेरा एक भी वीडियो आप मिस ना करें